लगता है राहूल गांधी को लेकर कॉंग्रिस की मुश्किले खत्म होने का नाम नहीं ले रही मोधी सरनेम की तुलना चोरों से करने को लेकर राहूल गांधी एक बार फिर घिर गए हैं इस बार राहूल गांधी पर ललित मोधी ने हमला किया है ललित मोधी ने कहा है कि वो राहूल गांधी पर मोधी नाम को चोड़ों से जोड़ने के लिए इंगलैंड की अदालत में केस करेंगे ललित मोधी ने एक के बाद एक तीन ट्वीट कर कॉंग्रेस और राहूल गांधी पर कई सवाल खड़े कर दिये अपने तीनों ट्वीट में ललित मोधी ने कॉंग्रस के भष्टचार की कलई खोलने की कोशिश की ललित मोधी ने अपने पहले ही ट्वीट में ये साफ कर दिया कि वो लंडन की अदालत में राहुल गांधी पर केस करने वाले हैं ललित मोधी ने राहूल गांधी को चितामनी देते हुए कहा कि कोट में सॉलिट बचाव के लिए तैयार रहें ललित मोधी ने अपने ट्विटर पर लिखा कि मैं लगभग हर एरे गेरे गांधी सहीयोग्यों को बार बार ये कहते हुए देखता हूँ कि मैं नयाय का भगोड़ा हूँ क्यों कैसे और कब तक मुझे कभी भी इसके लिए दोशी ठहराया नहीं गया हैस्टेक पपो और राहुल गांधी जैसा एक सामान ये नागरिक ये कह रहा है ऐसा लगता है कि एक और सभी विपक्षी निताओं के पास करने के लिए और कुछ नहीं है इसलिए वो भी या तो गलत जानकारी रखते हैं या सिर्फ प्रतिरोत की भाब न रखते हैं मैंने राहुल गांधी को कम से कम उन्हीं तुरंथ प्रिटेन की अदालत में ले जाने का फैसला किया है मुझे यकीन है कि उसे कुछ ठोस सबुतों के साथ आना होगा मैं उसे खुद को पूड मूर्क बनाते देखने के लिए उत्सुक हूँ आरके धवन सीता राम केशरी मोती लाल वोहरा आदी सब ही गांधी परिवार के लिए पंचिंग बैग रहे हैं नाराइंदत तिवारी को भी नहीं भूलना चाहिए आप सब ही के पास विदेशी संपत्ती कैसे है पूछो श्री कमलनात से मैं भेच सकता हूँ उन्होंने डायरेक्ट सवाल किया कि इन लोगों के पास विदेशों में संपत्ती कैसे है खुद ही जवाब देते हुए कमलनात से पूछो बोलकर कमलनात को भी कट घरे मिलाकर खड़ा कर दिया ललित मोदी ने दूसरे ट्वीट में लिखा भारत की जनता को बेवकूफ मत बनाओ असली धूर्ट और बदमाश कौन है सब जानते हैं गांधी परिवार ना हो गया मानोव हमारे देश पर शाशन करने के हगदार है और हां जैसे ही आप कड़े कानून पारित करेंगे मैं वापस आ जाओंगा आईपेल पर बोलते हुए ललित मोदी ने लिखा पिछले 15 सालों में आज तक एक पैसा नहीं लिया ये साबित नहीं हुआ है हां ये सपस्ट रूप से सिध हो गया है कि उन्होंने इस दुनिया में सबसे बड़ा खेल आयोजन बनाया जिसने 100 बिलियन डॉलर के करीब बिजनिस किया तीसरे और अंतिम ट्वीट में एक बार फिर ललित मोदी ने कॉंग्रिस को भेटते हुए लिखा कि ये नहीं भूलना चाहिए कि 1950 के दशक की शुरुआत से ही मोदी परिवार ने उनके लिए और भारत देश के लिए इतना कुछ किया है जिसकी वो कभी कलपना भी नहीं कर सकते जितना करने का सपना देखा था उससे कई अधिक किया अपने ट्वीट के आखरी लाइन में ललित मोदी ने लिखा इसलिए फेकते रहो घुटाले बाज भारत के दागी लुटेरे गांधी परिवार की तरह जैहिन ललित मोदी के स्ट्वीट के बाद कॉंग्रिस खेमे में एक बार फिर खलबली मच गई है